जिसने भी न्यू BPL Ration Card के लिए अप्लाई किया था, अब उन लोगों के रेशन कार्ड के अप्रूवल के लिए फाइनली डेट ओपन कर दी गई है। अब जो लोग भी वेट कर रहे थे रेशन कार्ड को अप्रूवल करवा लेने का, तो फाइनली आपके लिए गुड न्यूज़ है। तो आज की इस वीडियो में इसी के बारे में डिटेल बताऊंगा आप लोगों को। ये जो अप्रूवल ओपन किया गया है न्यू रेशन कार्ड का, ये कितने दिन तक चलेगा, क्या-क्या टाइम तक चलेगा और आप लोगों को कैसे अप्रूवल करवाना है। तो इसके लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखना और जो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। जो भी कर्नाटका स्टेट से हैं, जिसने भी न्यू BPL Ration Card के लिए अप्लाई कर रखा है, या तो पहले अप्लाई किया था या फिर अभी रिसेंटली जो बीच में इमरजेंसी के टाइम पे ओपन हुए थे तभी अप्लाई किया हो, आपकी इंफॉर्मेशन के लिए बता दूं, जो लोग भी न्यू BPL Ration Card के लिए अप्लाई करते हैं उन लोगों को अप्लाई करने के बाद सरकार से अप्रूवल भी लेना पड़ता है, तब जाके उनका रेशन कार्ड बन के आता है। जब तक आप अप्रूवल नहीं लेते तब तक जो है ना आप लोगों का राशन कार्ड पेंडिंग में ही रहता है। अब जिस जिसने भी रेशन कार्ड के लिए अप्लाई किया था, अब आप लोग अप्रूवल ले सकते हैं। सबसे पहले इसकी डेट बता देता हूं मैं आप लोगों को, 11 अगस्त 2024 से ये रेशन कार्ड के अप्रूवल स्टार्ट हो चुके हैं और लास्ट डेट है 20 अगस्त 2024 और टाइमिंग बताया जा रहा है सुबह के 10 बजे से लेके शाम के 6 बजे तक। अब मैं आप लोगों को रेशन कार्ड approval लेते कैसे हैं उसके बारे में पूरा प्रोसीजर बताता हूं। सबसे पहले आप लोगों ने जो भी रेशन कार्ड के लिए अप्लाई किया था उन लोगों के पास कुछ इस तरीके का जो है ना एक्नॉलेजमेंट पड़ा होगा। आपने अप्लाई किया था जिस तरीके से, जिसका जिसका नाम था उसके अंदर आपकी डिटेल्स वगैरह सारी चीज़ें उस एक्नॉलेजमेंट में होती है। अब ये एक्नॉलेजमेंट अगर आपने संभाल के रख लिया है तो बस आप लोगों को कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, ये एक्नॉलेजमेंट से आप लोगों का काम हो जाएगा। इसी एक्नॉलेजमेंट को आप लोगों को ज़ीरॉक्स करवाना है, ज़ीरॉक्स करवाकर आप लोगों को लेकर जाकर देना है। आपके नियरेस्ट तहसील हो या फिर अगर सिटी में है तो आपकी विधानसभा ऑफिस में, इन दोनों ऑफिस में से कहीं पर भी आपका फूड डिपार्टमेंट जो होता है, ये फूड डिपार्टमेंट ही जो है ना ये रेशन कार्ड को देखते हैं, तो आप लोगों को लेकर जाकर वहां पर सबमिट करना है। अगर आप लोग सिटी में हैं तो आप लोगों का हो सकता है कि विधानसभा में जो है ना ये ऑफिस आप लोगों को मिलेगी जो मैं बता रहा हूँ फूड ऑफिसर की। अगर वहीं पे आप लोग तालुका में हैं तो आप लोगों को तहसील में ये फूड ऑफिसर की ऑफिस देखने को मिल जाएगी। जैसे कि मैंने बताया आप लोगों को बस वो जो रेशन कार्ड आपने अप्लाई किया था उसका एक्नॉलेजमेंट था वो लेकर जाकर आप लोगों को वहां पर सबमिट कर देना है। जैसे ही सबमिट कर देंगे तो उनके तरफ से अप्रूवल का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। अभी अप्रूवल कब तक होगा, कितना दिन लगेगा, कितना मंथ लगेगा, ये एक्चुअली में एग्जैक्टली कोई नहीं बता सकता क्योंकि सरकार के ऊपर डिपेंडेंट है। सरकार चाहे तो जल्दी भी कर सकती है, चाहे तो डिले भी कर सकती है। तो अब जिस जिसने भी न्यू रेशन कार्ड के लिए अप्लाई किया था उनके पास एक्नॉलेजमेंट पड़ा है, तो आप लोग तुरंत जाओ, जाकर अपना राशन कार्ड का अप्रूवल करवा लो। तो I hope आप लोगों को सारी चीज़ें डिटेल में समझ में आ गई होगी। कुछ भी डाउट है आप लोगों को नीचे कमेंट कर देना, तो उसका रिप्लाई आप लोगों को दे दूंगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching.